PM Modi ने हाल ही में Andaman Nicobar को एक बेहद खास तोहफा दिया है। ये तोहफा Andaman Nicobar के लिए बेहद खास होने वाला है, क्योंकि द्वीप समूह में आज से इंटरनेट के एक नए युग की शुरुआत हो गई है। इसकी शुरुआत PM Modi ने हाई स्पीड इंटरनेट प्रोजेक्ट का उद्घाटन करते हुए की है। आपको बता दें, इस प्रोजेक्ट की शुरुआत 20 महीने पहले ही प्रधानमंत्री द्वारा की गई थी। वहीं अब PM Modi ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए इस योजना की शुरुआत की है। उन्होंने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए कहा कि करीब डेढ़ वर्ष पहले मुझे ऑप्टिकल फाइबर केबल कनेक्टिविटी की योजना के शुभारंभ का अवसर मिला था। मुझे खुशी है कि अब इसका काम पूरा हुआ और आज इसके लोकार्पण का सौभाग्य मुझे मिला है। मैं Andaman Nicobar के लोगों को अनंत अवसरों से भरी इस कनेक्टिविटी के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूँ। उन्होंने आगे कहा कि जितना बड़ा ये प्रोजेक्ट था, उतनी ही विराट चुनौतियाँ थी। ये भी एक वजह थी कि बरसों से इस सुविधा की ज़रूरत महसूस होते हुए भी इस पर काम नहीं हो पाया था। लेकिन मुझे खुशी है कि सारी रुकावटों को किनारे करके इस काम को पूरा किया गया। ये बेहद समर्पित टीम के द्वारा टीम भावना से आज एक पुराना सपना साकार हुआ। आपको बता दें, Andaman Nicobar के लोगों को तूफानी रफ्तार से इंटरनेट मिलेगा। दरअसल समंदर में चीन को रोकने के लिए जिस तरह Andaman Nicobar एक महत्वपूर्ण केंद्र बन गया है, दरअसल 1224 करोड़ रुपए की लागत से लगभग 2300 किलोमीटर लंबी सबमरीन ऑप्टिकल फाइबर केबल बिछाई गई है, जिससे भारत के दूसरे हिस्सों तक Andaman Nicobar को भी तेज मोबाइल और लैंडलाइन टेलीकॉम सेवा मिल पाएगी। वहीं प्रधानमंत्री ने इसे अहमियत बताते हुए कहा कि मुझे विश्वास है कि कोरोना के समय मिल रही इस सुविधा से Andaman Nicobar द्वीप में बच्चों की पढ़ाई लिखाई, बैंकिंग और दूसरी सेवाओं में ऑनलाइन सुविधा का ज़्यादा से ज़्यादा लाभ मिलना संभव हो पाएगा।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.